सूप्रभाद नमस्का स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ अंशिका आप देख रहे हैं सुभा नौ बजे आईए श्रुवात करते मुखे समाचारों के साथ सांसर में आ मर्यादित विवार और आ सांसर ये भाषा के इस्तिमाल से उप्रास्पती आहत जनप्रितिनिधियों को भाषा और विवार सुभाने की सल्गा सदन में गतिरोद खत्म करने की अपील कहां विधायका में हिंसा की जगा नहीं लोग सभा में अविश्वास प्रस्ताफ का नोटिस मन्जूर कराने पर होगा YSR कॉंग्रेस और TDP का जोर कॉंग्रेस जवामदलो, CMC और RGD भी प्रस्ताफ के समर्ठन में उत्रप्रिदेश की योगी आज दिना सरकार का एक साल पूरा सरकार की उपलब्दियों को आम जनों की बीच पहुचाने को लेकर राजभर में कई कारे क्रमों का आयूजित उत्राकन में भी BJP सरकार ने रविभार को पूरा किया एक साल व्लादेमेर पुटेन फिर 6 साल के लिए दुनिया के सबसे बड़े देश रूस की राष्टपती निर्वाचित करीवी प्रतिद्वन्दी पावल गुरुदीन नंद को मात प्रतिवन्द की वजे से मुख्य विपक्षी नेता एलक्सने नवालनी नहीं लड़ सके चुनाव आकरी गेंद पर दिनेश कार्टिक के छक्के की बड़ालत में उप राष्टपती एमवई के नाईदू ने कहा है कि संसद में हाल के दिनों में अमर्यादित व्यवार और असांसद ये भाषा के इस्तिमाल से उन्हीं सबसे जादा दुख पहुचा है उप राष्टपती ने संसद में आमर्यादित व्यवार और असांसद ये वहासा के इस्तिमाल पर एक वर फिर चिंता जाहिर की है उन्होंने कहा कि संसदों को ये याद रखना चाहिए कि वो जनित के रक्षक हैं और देश के भविश्च के रखवाले हैं वो प्राष्टपती ने संसदों को बदला लेने की राजनीती से बाहर निकलने की भी सला दी So please let us stop this erosion of standards, let us stem the tide of growing public mistrust in the system, otherwise people will lose confidence in the system Let us recall Gandhiji's wise words, quote, no perfect democracy is possible without perfect non-violence at the back of it He got freedom with non-violence So can't we make changes in the public life by protesting in a non-violent method? That is a jur violence, violent speech and violent actions Let us discuss, debate and decide in a dignified manner Violence is no solution वो प्राष्टपती ने संसदों को बदला लेने की राजनीती से बाहर निकलने की सला दी उन्होंने कहा कि विपक्च को सिर्फ इसलिए अबरोध नहीं पैदा करना चाहिए कि उनके समय में ततकालीन बिरोधी दल गतिरोध पैदा करते थे वो प्राष्टपती ने कहा कि ये अंतहीन लड़ाई खद्म करके हमें नई सुरुआत करनी चाहिए इस ताम परंज इसन्युक्ती नहीं प्रॉट्पत्सृफट Jahr change must begin in assembly, change must begin in council, change must begin in municipal corporation council and municipality and panchayat raja. As a step into new year, I would urge all political parties to consider adopting a code of conduct that would enable illustrators and parliamentarians to enhance the dignity of the assemblies, councils and parlaments and also local bodies. Because we are the leaders in Delhi, others in Delhi, will look towards in Delhi. I would like to see a distinct change in the way we run these institutions. I would like to see an ordinary transaction of business. I would like to see informed debates and balanced decisions being taken for the welfare of the people. I would like to see the members arguing with each other with the force of lagging, not physical force. अतंत्रता सिनानियों के बलेदान के प्रतिस समर्प्मण के वारिस हैं. हमारे पूर्वजों ने हमें सांदार बरत्मान दिया है, इसलिए हमारी जिम्मेदार यह है कि हम अपना बरत्मान अच्छे वफिस्षी के लिए समर्पित करें सत्ति ब्रतारिय के साथ Bureau Report Invertis Live. छे मार्ज से लोगसभा अजेंडे में भी यह सामिल है, लेकिन चर्चा शुरू नहीं हो पाई है. लोगसभा में बिना मद्दान वाले नियम 193 की तहट बहस प्रस्तावित है. नियम 193 की तहट चर्चा के बाद बोटिंग का प्राबधान नहीं है. वहीं राज सभा के अजेंडे में साथ मार्ज से यह शामिल है, लेकिन गतिरोद की वज़े से इस पर उपरी सदन में भी चर्चा शुरू नहीं हो पाई है. राज सभा में आल्पकालिक चर्चा में हरिवांश, रूपा गांगली और आरके सिना सभी विविन्न दलों के सांसद हिस्ता लेंगे. सांसद सारे जने छेत के कुछ बैंक के कुछ कथित घोटा लो और उन्हें रोकने में बैंक, विन्यामताओं की विफलता की ओर सरकार का ध्यान दिलाएंगे. वही YSR कॉंग्रेस और तेलको देशयं पार्टी का आज भी लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताफ को लेकर अपने नोटिस को सुईकार कराने पर जोर होगा. YSR कॉंग्रेस ने केंदर की NDA सरकार के खिलाफ नोटिस दे रखा है. नोटिस सुईकार होने पर पार्टी नेता YSR कॉंग्रेस अविश्वास प्रस्ताफ को पेश करेंगे. नोटिस तभी सुईकार हो सकता है जब इसके पक्ष में कम से कम 50 सांसद हों. उधर TDP ने भी शुक्रुवार को अविश्वास प्रस्ताफ का नोटिस दिया था. इस पस्ट कहा है कि उनके पास पूर्ण भहुमत है. लोगसभा में YSR कॉंग्रेस के 9 और TDP के 16 सदसे हैं. अगर अविश्वास प्रस्ताफ सुईकार भी होता है तो इसका गिरना तैय है. बीजेपी को लोगसभा में पूर्ण भहुमत हासिल है. फिलहाल लोगसभा में 536 सदसे हैं. इनमें बीजेपी के 204 सांसद हैं. जबकि पार्टी को कई सहीयोगी दलों का समर्थन भी हासिल है. वही तिलंगाना के मुख मंत्री के चंदरशेखर राओ और पस्चिन मेंगौल की मुख मंत्री ममताव एनरजी मुलाकात करेंगे और ये मुलाकात कोलकाता में होगी. चंदरशेखर राओ अगले आम चुनाओ के लिए क्यार कॉंग्रेस क्यार बीजेपी कटपंदन बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं. उन्होंने पिछले दिनों में तीसरे मोर्चे का विचार सामने रखा था. ममताव एनरजी ने भी क्यार बीजेपी दलों को एक मंच प रुकता बढ़ानी के लिए कल दिल्ली कॉंस्टिटूशन क्लब के सांसदों ने कार्यली निकाली. इसके साथ फिलाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही नमस्कार. एक जुटन समय कारिसा अंच में पाली ने की खबरों के लिए लoundश्या क्ञाट सुएमैं लेकाली में इतmeraundin हैं, विख जास्टीूचंस Michal commenta, अश्या थार्वा बजाओन ने में में घु Hawk's Cup Hazel, ऑउ McP